तर्ज बड़ी पुरान लगल, लेकिन ई तर्ज का नया से भी बेजोड़ है।
So hello welcome back to my channel दोस्तों। गाइस वीडियो तो आपने देख लिया है, अब आपको वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके फटाफट से बता दो, क्योंकि ये है dj status वाला वीडियो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और एक चीज़ बोलना चाहेंगे गाइस, जैसा आपने टेक्स्ट एनिमेशन के लिए आप लोग कमेंट करते थे ना कि भाई आपका वीडियो देखे एकदम करेक्टली समझ में आता है, आपको ये गारंटी दे रहा हूँ कि इस वीडियो को पूरा दिखेगा आपको। अब स्टेटस वीडियो को भी देखने के बाद, dj status वाला वीडियो देखने के बाद आपको कहीं और भागने का जरूरत नहीं होगा। आप एकदम क्लियरली समझ पाओगे कि dj status वाला वीडियो में कहाँ पे कौन सा फोटो लगाना है, कौन सा फोटो में कौन सा इफेक्ट को लगाना है, आप 100% सीख जाओगे। क्योंकि एडिटिंग स्टाइल जो आप देखोगे ना वो बहुत ही नेक्स्ट लेवल का है, तो आपको सारे कुछ समझ में आएगा, क्लियरली समझ में आएगा। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर देना, 2000 लाइक का टारगेट रखते हैं। अगर आप लोग 2000 लाइक कंप्लीट करते हो तो ऐसे ही ज़बरदस्त और एकदम आपके लिए एकदम ईजी जो हो उस तरीके का वीडियो एडिटिंग एकदम कंटिन्यूली लेते आते रहेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब आपको ले चलेंगे सीधे Alight Motion एप्लीकेशन में और इस वीडियो को एकदम आसानी से एडिटिंग करके सीखने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से सीख लेते हैं गाइस। तो गाइस अब हम आ गए अपना मोबाइल का होम स्क्रीन पे और अपना Alight Motion एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन कर लिया। गाइस एकदम बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, मजा आएगा। सबसे पहले प्रोजेक्ट पे आपको जाओगे तो आपको दो प्रोजेक्ट मिलेगा, एक मिलेगा यहाँ पे देखोगे शेक इफेक्ट, दूसरा मिलेगा आपको बीट मार्क वाला प्रोजेक्ट, ठीक है। तो आपको सबसे पहले बीट मार्क वाला जो प्रोजेक्ट है वो उसको ओपन कर लेना है, ठीक है। वीडियो को एकदम ध्यान से देखिए। सबसे पहले आपको हम आपको ये दिखा देते हैं कि कहाँ तक हम लोग का बीट मार्क है, तो देख सकते हैं इतना बीट मार्क है, ठीक है। कौन सा फोटो कहाँ पे लगाना है पूरा डिटेल में आपको मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले आप ध्यान से देखो, यहाँ से एक फ़ोटो जो दिख रहा है ना, सबसे लंबा जो फोटो दिख रहा है वो सबसे पहला काम यही करना है कि आपको 3.42 तक एक फ़ोटो आपको लगाना है जो बैकग्राउंड में आप दिखाना चाहते हैं। तो आपको इमेज वाला पे क्लिक करना है, कलर एंड फील पे जाना है, यहाँ पे इस, इस वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ से अपना कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट करो जो आप बैकग्राउंड में दिखाना चाहते हो, जो आपको लग रहा है कि बेस्ट है। तो चलो एक मैं कोई भी आपको समझाने के लिए एक फ़ोटो मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। अब ये देखोगे ना तो बैकग्राउंड वाला जो फोटो है ये यहाँ तक लग गया है, ठीक है, क्लियर है। अब आपको इसके ऊपर में देखने को मिल रहा है, यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे जितने भी आपको ये छोटा छोटा फोटो दिख रहे हैं और ये फोटो दिख रहे हैं, ये सभी में एक एक फोटो ऐड करना है। तो इस पर क्लिक करते हैं, कलर एंड फील पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखो स्टार पाइप, एक स्टार टाइप का एक ऑप्शन मिलता है, इसको क्लिक करोगे, यहाँ से एक दूसरा फोटो हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। और सेलेक्ट करने के बाद स्क्रीन पे टैप करना है, फिर आपको इस, ऐसे करना है, प्लस इस पर क्लिक करना है, फिर कलर एंड फील पे जाएंगे और इस वाले ऑप्शन को, इस वाले फोटो को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। इसी तरीके से इस वाले, इन दोनों में भी सेम फोटो को हम लोग यूज़ करने वाले हैं। तो चलो इन दोनों फोटो में भी हम लोग सेम फोटो को यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। आप ध्यान से देखते रहो गाइस, यहाँ पे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, एकदम क्लियरली देखो, समझ पाओगे बहुत ही क्लियरली। देखो ये काम हमारा हो गया, देखो नीचे से ऊपर, नीचे से ऊपर, नीचे से ऊपर ऐसे करके आ रहा है, क्लियर है। यहाँ तक हो जाने के बाद आपको करना क्या है, अब इधर देखोगे तो एक फ़ोटो है, ठीक है, मतलब दो पॉइंट यहाँ पे देखो दो पॉइंट सिक्स से लेके यहाँ तक थ्री पॉइंट टू तक, इसमें सिर्फ एक ही फ़ोटो का आपका काम है। तो इस फोटो पे क्लिक करना है, कलर एंड फील पे जाना है, फिर ऑप्शन इस वाला ऑप्शन पे जाना है, यहाँ से एक फ़ोटो हम लोग सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। अब ये देख लो, ये आपका सिर्फ एक ही फ़ोटो यहाँ पे लगाना है इतना सेकंड तक, जैसे मैं आपको बताया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बहुत ही ध्यान से देखना होगा, ठीक है। यहाँ पे एक फ़ोटो लगाना होगा, सिंपल एक फ़ोटो, इसके ऊपर देखोगे तो कुछ भी नहीं दिखेगा। तो 3.42 में सिर्फ एक फ़ोटो लगेगा, तो यहाँ पे क्लिक करोगे, कलर एंड फील पे जाओगे, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से ये वाला ऑप्शन को क्लिक करना है। एक फ़ोटो कोई भी एक ले लो यहाँ से, चलो ये वाला फ़ोटो मैं ले लिया हूँ, ये देख लो, क्लियर है। अब इसके बाद से ना 4.28 से लेके आपको यहाँ पे देखोगे तो ये जहाँ तक ये बीट मार्क आ रहा है 8.42, यहाँ तक एक फ़ोटो को ऐड, एक एक फ़ोटो ऐड करना है। तो प्लस करते हैं, मीडिया वाले ऑप्शन पे जाते हैं और यहाँ से अपना एक फ़ोटो ऐड करते हैं, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, फिल कंपल्सन एरिया सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से इस एरो पे क्लिक करोगे, यहाँ से डिलीट कर लेंगे, ठीक है। अब इसी तरीके से इन आठ आठ पॉइंट फोर्टी टू तक फोटो ऐड करते हैं। चलिए मैं अपना फोटो पहले ऐड कर लेता हूँ गाइस यहाँ पे। अब गाइस अगर आप ध्यान से देखोगे तो जैसे मैं आपको बताया वैसे ही फ़ोटो ऐड कर दिया, ठीक है। फ़ोटो ऐड हो गया है मेरा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे ध्यान से देखो, एकदम समझते चलो। अब आठ चार पॉइंट फोर्टी ट्वेंटी एट से लेके जो भी हम लोग फोटो लगाए हैं इसमें एक इफेक्ट लगाना है, तो इसके लिए हम लोग बैक करेंगे, यहाँ पे सेक इफेक्ट पे चले आएंगे, ठीक है। ध्यान से देखते रहो गाइस, ठीक है। ये जो पहला इफेक्ट जो दिख रहा है, फोटो पे क्लिक करोगे, इफेक्ट पे जाओगे, थ्री डॉट पे जाओगे, यहाँ से कॉपी इफेक्ट करना है, यहाँ से बैक करना है, ठीक है। एकदम कुछ अलग तरीका से सीखो, मज़ा आएगा, ठीक है। ये देख लो, अब हम लोग चार सेकंड तक चले जाते हैं गाइस, जहाँ पे हमारा काम स्टार्ट होगा, ठीक है। अब ये सभी फोटो में आपको इफेक्ट पे, फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, यहाँ से पेस्ट करना है, ठीक है। इस फोटो में भी सेम इफेक्ट को लगाना है, ध्यान से देखते रहो, एकदम क्लियरली ध्यान से देखो, एकदम क्लियर समझते चलो, एकदम वीडियो को देखोगे आप लोग क्लियरली समझ पाओगे। गाइस अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको वीडियो कंटिन्यूली बेस्ट बेस्ट मिलेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान से देखना होगा आपको, ठीक है। ये जो देख रहे हो ना, यहाँ पे एक इमेज, जो इमेज का जो ऑप्शन दिख रहा है ना, इमेज पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखोगे तो 8.42 से लेके आपको ten point twenty, ten point twenty two तक इस फोटो पे क्लिक करना है, कलर एंड फील पे जाना है, यहाँ पे क्लिक कर लो, यहाँ से एक फ़ोटो कोई भी एक सेलेक्ट कर लो अपना गैलरी से जो भी आप फोटो सेलेक्ट करना चाहते हो। चलो मैं ये वाला फोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये देख लो, ये हो गया, क्लियर है। अब आपको ये जो फोटो देखने को मिल रहा है ना गाइस, यहाँ पे ये जो आपको दो फोटो देखने को मिल रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ से कलर एंड फील पे जाना है, यहाँ से इस ऑप्शन पे जाके यहाँ से एक फ़ोटो सेलेक्ट करना है, यहाँ से ओ प्लस कर लेना है, ठीक है। ये पहला हो गया। यहाँ से इस पर क्लिक करना है गाइस, यहाँ से कलर एंड फील पे जाना है, यहाँ से इस वाला ऑप्शन पे जाके यहाँ से ये दूसरा फोटो हम लोग सेलेक्ट कर लिए। यहाँ पे बहुत ही ध्यान से आपको देखना होगा गाइस, ये देख लो, ये देख लो कुछ इस तरीके से, जो एक फ़ोटो लगाया वो बैकग्राउंड में चला गया, दूसरा फ़ोटो यहाँ तक आ गया। अच्छा, अब आपको इसको करना क्या है वो आप ध्यान से देखो, यहीं पे बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। ये जो देख रहे हो ना उन्नीस पॉइंट ट्वेंटी फोर तक, उन्नीस पॉइंट ट्वेंटी फोर तक इसी फ़ोटो को आपको लगाना है। कैसे लगाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ से ध्यान से देखो, आपको इस वाले फ़ोटो को, इस वाले फ़ोटो को, ठीक है, यहाँ से इसको कॉपी टू लेयर करना है, इस वाले ऑप्शन पे आना है, यहाँ से आपको पेस्ट टू लेयर कर देना है, ठीक है। ये देख लो पेस्ट टू लेयर हो गया। अब यहाँ से करना क्या है गाइस, यहाँ से आपको स्पीड से इसको छोटा करना है, अब इसको भी स्पीड से आपको छोटा करना है, ठीक है। अब ये आपको कहाँ तक ले लेके जाना है, पेस्ट करना है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो कॉपी किए हुए हमारे पास कॉपी ऑलरेडी है। जैसे मैं आपको बताया कि उन्नीस पॉइंट ट्वेंटी फोर के पहले तक, तो यहाँ तक हम लोग को, यहाँ तक हम लोग को सेम इफेक्ट को पेस्ट करना है, ठीक हो गया। ये देख लो। अब इसके बाद से हम डायरेक्ट वहाँ पे लगा दिए ताकि आपको पता चले कि इतना दूर में सेम इफेक्ट को लगाना है। अब कैसे, अब आपको ये जो इफेक्ट लगा है यहाँ पे क्लिक करना है गाइस, यहाँ से आपको फोटो को आप दूसरा फोटो लगा लो, colour and colour and fill पे जाके यहाँ से एक दूसरा फोटो लगाते हैं बैक में, और इसके ऊपर में हम हम लोग दूसरा फोटो लगाएंगे, ठीक है। तो कलर एंड फील पे आके एक फ़ोटो तो ये ऑलरेडी लगा हुआ तो मैं हम लोग यहाँ पे चेंज कर लेंगे, ठीक है। अब ये देख लो, ये कुछ इस तरीके से लग रहा है, पहला, दूसरा, अब तीसरा, चौथा, पांचवा। अब इसी तरीके से यहाँ पे एक बार और आप पेस्ट करोगे, यहाँ पे एक दूसरा फोटो, यहाँ पे एक दूसरा फोटो, ऐसे ही करते करते आपको पूरा जहाँ तक मैं बताया आपको वहाँ तक लगा लेना है। चलिए फटाफट से मैं पहले लगा लेता हूँ। अब गाइस देखोगे तो वो वाला फ़ोटो हम लोग यहाँ तक लगा दिए हैं, क्लियर है, देख सकते हो। अब इसके बाद से आपको ये जो सिंगल सिंगल जो फोटो दिख रहा है ना, जितना भी सिंगल बीट दिख रहा है सभी में आपको फ़ोटो ऐड करना है। चलो एक फ़ोटो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, मतलब उन्नीस उन्नीस चौबीस से लेके आपको तीस बारह तक आपको इस सिंपल सा एक एक फ़ोटो को ऐड करते हुए चले जाना है, ठीक है। तो चलो यहाँ पे ध्यान से देखो, और कौन सा इफेक्ट लगेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे प्लस कर लेते हैं और अपना फ़ोटो वाला ऑप्शन पे जाके यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ से आपको full full fill composition area select कर देना है। अब आपको ये एरो पे क्लिक करना है, यहाँ से कट कर देना है, ठीक है। यहाँ से फिर से प्लस करना है, मीडिया पे जाना है, दूसरा फोटो ऐड करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, फिल कंपोजिशन एरिया सेलेक्ट करो, नेक्स्ट एरो पे जाके क्लिक कर दो। अब इसी तरीके से सारे फोटो को हम लोग यहाँ पे ऐड कर लेते हैं गाइस। अब गाइस आप अगर देखोगे तो सारे फोटो हम लोग यहाँ पे आप एडजस्ट कर चुके हैं, ठीक है। हम लोग को करना क्या है, उन्नीस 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 बाईस से लेके जो भी आपका फोटो है उसमें इफेक्ट लगाएंगे। तो अब हम लोग यहाँ से एक बार बैक करेंगे और अब हम लोग सेक इफेक्ट वाला वीडियो पे चले जाएंगे। पहला वाला इफेक्ट हम लोग ऑलरेडी लगा चुके हैं, ठीक है। तो अब दूसरा लगाएंगे तो यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, दूसरा वाला फोटो पे क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, थ्री डॉट पे जाएंगे, यहाँ से कॉपी इफेक्ट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग को बैक करना है, ठीक है। बैक कर लेने के बाद गाइस हम लोग फिर से बीट मार्क वाला प्रोजेक्ट पे आ जाएंगे, बीट मार्क वाला प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे और हम लोग डायरेक्ट चलेंगे 20 सेकेंड तक, ठीक है, जहाँ से हम आपको बताए थे। तो 20 सेकेंड में आपको करना क्या है, सिर्फ सिर्फ एक ही इफेक्ट यहाँ पे लगेगा। ये जो इफेक्ट देखने को मिल रहा है ना, ये वाला फ़ोटो, इस पर क्लिक करोगे, थ्री डॉट पे क्लिक करोगे और यहाँ से पेस्ट कर दोगे, ठीक है। इसमें सिर्फ एक ही इफेक्ट लगने वाला है, ठीक है, हो गया, ठीक है। देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से है। अब इसके बाद से जो भी आपका फ़ोटो बच रहा है ना, बीस पॉइंट थ्री से लेके जितना आपका फ़ोटो बच जा रहा है, जितना आपका फ़ोटो बच रहा है, इन सभी में सिर्फ एक ही इफेक्ट हम लोग लगाएंगे। तो उसके लिए हम लोग बैक करेंगे, सेक इफेक्ट पे आ जाते हैं और सबसे लास्ट वाला फ़ोटो पे क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, थ्री डॉट पे जाएंगे, यहाँ से कॉपी इफेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फिर से हम लोग बैक करेंगे और हम लोग फिर से बीट मार्क वाला प्रोजेक्ट पे चले आएंगे गाइस, ठीक है। उम्मीद है कि गाइस ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा, पसंद आ रहा होगा, क्योंकि एकदम न्यू स्टाइल में आप देख रहे हैं, ऊपर में लिख भी रहा है कि कौन सा इफेक्ट में, कौन सा फोटो में कौन सा इफेक्ट को आपको लगाना है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोग के लिए और बहुत ही इससे ईजी हो जाएगा, ठीक है। मैं कुछ अलग टाइप का कोशिश किया हूँ वो, तो कैसा लगा ये ये वाला एडिटिंग ज़रूर से कमेंट करके बताना। अब देखो यहाँ से हम लोग सारे फ़ोटो पे भी सेम इफेक्ट को लगाएंगे, ठीक है, बारी बारी से सारे फ़ोटो पे सेम इफेक्ट लगाएंगे, ठीक है। फ़ोटो पे क्लिक करेंगे, तो इफेक्ट पे जाएंगे, थ्री डॉट पे जाएंगे, यहाँ से पेस्ट कर देंगे। अब इसी तरीके से सारे इफेक्ट हम लोग लगा लेंगे गाइस। तो गाइस अब जो है मेरा वीडियो पूरा का पूरा कम्प्लीटली हम लोग बनाना सीख सीख चुके हैं। और ये एडिटिंग कैसा लगा, वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताओ, ताकि और भी अच्छा अच्छा वीडियो आप लोगों के लिए कंटिन्यूली लेके आओ और काफ़ी कमाल कमाल का वीडियो आप लोगों के लिए लेके आएंगे, ये गारंटी है। और आप लोग उम्मीद है कि आप लोग पसंद करोगे। ये वीडियो पे ज़रूर रिएक्ट करो आप लोग, दो हज़ार लाइक कंप्लीट कर दो, तभी हम लोग नेक्स्ट बढ़ेंगे और अच्छा अच्छा और भी इफेक्ट वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्त में भी शेयर कर देना। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पे जाओगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करोगे तो वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा गाइस।